तो आज हम बात करने वाले हैं एलआईसी की आई हुई लेटेस्ट वैकेंसीज में। एलआईसी के साथ एक और डिपार्टमेंट है जिसमें वैकेंसीज आउट की जा चुकी हैं। क्वालिफिकेशन की बात करें, tenth pass, twelfth pass, graduate candidate apply कर सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात, एलआईसी का जो अपडेट आया है उसमें फ्रेशर्स कैंडिडेट एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। कोई आपका इसमें एग्ज़ाम नहीं होने वाला है, ना ही कोई एप्लीकेशन की फ़ी आपको इसके लिए पे करनी है। किस तरीके से अप्लाई करना है, क्या-क्या एलिजिबिलिटी रहने वाली है, सिलेक्शन आपकी इसमें किस बेसिस पे होने वाली है, सारा मैं आपको ब्रीफ में बताऊंगी। वीडियो को आपने कंप्लीट ज़रूर से देखना है। तो hello friends, welcome back to our YouTube channel. आप फर्स्ट टाइम आए हैं चैनल पर, इसी तरह से चाहते हैं हर एक अपडेट आप तक टाइम पर पहुंच जाए तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक करना, ताकि हर एक अपडेट आप तक टाइम पर पहुंच जाए। बाकी इस रिक्रूटमेंट के अलावा और भी काफ़ी डिपार्टमेंट है जिसमें वैकेंसीज आउट की जा चुकी हैं। आप अपनी क्वालिफिकेशन, सिटी या डिस्ट्रिक्ट के अकॉर्डिंगली हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करके इंफॉर्मेशन लेकर अप्लाई कर सकते हैं। Website W W W dot Clori dot com link आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, वहाँ पर आप जाएंगे, चेक करके वैकेंसीज को अप्लाई कर सकते हैं। चलिए ज़्यादा टाइम ना लेते हुए डायरेक्टली बात करेंगे रिक्रूटमेंट की। जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, दो अलग-अलग डिपार्टमेंट के अपडेट आए हुए हैं, दोनों का वन बाय वन डिस्कस करेंगे। सबसे पहले वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर दीजिए, आपका एक लाइक मोटिवेट करता है आपके लिए नए नए अपडेट लेकर आने का। तो सबसे पहले हम बात करते हैं जो पहला अपडेट आया है उसके बारे में, फिर हम बात करेंगे एलआईसी का जो अपडेट है उसके बारे में। उसमें कोई एग्ज़ाम नहीं है, कोई फ़ी भी आपको पे नहीं करनी है। लेकिन अभी हम फर्स्ट अपडेट की बात कर रहे हैं। ये जो अपडेट आया है क्लर्क की वैकेंसीज के लिए आया है। मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। इंडिया में किसी भी सिटी या स्टेट से आप बिलोंग करते हैं तो काफ़ी बढ़िया अपॉर्चुनिटी आपके पास आ चुकी है। अप्लाई का लिंक एक्टिवेट किया जा चुका है और ये आपकी परमानेंट गवर्नमेंट जॉब रहने वाली है। सो बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी है, मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं अगर आप सारी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं। इसके लिए सबसे पहले बात करते हैं एज लिमिट की। जो पहला वाला अपडेट है, आपकी एज मिनिमम 18 है, आप अप्लाई कर सकते हैं, मैक्सिमम 37। इसके अलावा एज रिलैक्सेशन भी आपको दिया जा रहा है, जैसे ओबीसी को 3 साल का, एससी एसटी को 5 साल का एंड अदर्स को एज पर नॉर्म्स इसमें रिलैक्सेशन भी दिया जा रहा है। उसके अकॉर्डिंगली आपको इसके लिए अप्लाई करना है। पे स्केल या सैलरी की बात करें, स्टार्टिंग आपकी रहने वाली है 19,900 प्लस आपको इसमें अलग ग्रेड पे भी पे किया जा रहा है। जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, परमानेंट आपकी ये गवर्नमेंट जॉब रहने वाली है, तो प्लस आपको ग्रेड पे तो इसमें दिया ही जाएगा। अब इसके लिए बात आती है एप्लीकेशन फ़ी की। एलआईसी के लिए कोई फ़ी नहीं है, मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया। अभी बात करें हम एप्लीकेशन फ़ी की। आप जनरल कैंडिडेट हैं, फ्रीडम फाइटर हैं, आपको 1000 पे करना है।
S C, B C, A W S के लिए 250 एप्लीकेशन फ़ी है। Ex serviceman self and dependent के लिए 200 है। हैंडीकैप कैंडिडेट के लिए 500 एप्लीकेशन की फ़ी रहने वाली है। तो अगर नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करें, इसके लिए 2780 प्लस वैकेंसीज है जो आउट की जा चुकी हैं। अभी फर्स्ट अपडेट की हम बात करें जो क्लर्क की वैकेंसीज का है, इसके लिए क्वालिफिकेशन की बात करें, आपने ग्रेजुएशन की है किसी भी डिसिप्लिन में, आप एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा B C A, M C A, B E, B tech के लिए अलग वैकेंसीज है जो आप इसमें अपने अकॉर्डिंगली चेक कर सकते हैं। ये जो वैकेंसीज है ट्रिपल एस बी डिपार्टमेंट ने रिलीज़ की है ऑल इंडिया के लिए। आप सारी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और टर्म्स एंड कंडीशंस को फुलफिल करते हैं, आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब ये तो है फर्स्ट वाला अपडेट। अब हम बात करते हैं सेकंड जो अपडेट आया है उसके बारे में, किस तरीके से अप्लाई करना है, क्या उसके लिए एलिजिबिलिटी रहने वाली है। चलते हैं अब हम सेकंड अपडेट के ऊपर। आप देख सकते हैं हम सेकंड अपडेट के ऊपर आ चुके हैं जो कि एलआईसी की तरफ से रिलीज़ किया गया है। इसमें मेल एंड फीमेल दोनों कैंडिडेट एलिजिबल है, दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन ही अप्लाई करना है, कोई अदर मोड अप्लाई करने का नहीं है। उसके बाद थोड़ा स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे देखिए सिलेक्शन प्रोसीजर डिस्क्राइब किया हुआ है आपको। आपकी इसमें जो सिलेक्शन है इंटरव्यू बेस्ड होने वाली है, कोई आपका इसमें एग्ज़ाम नहीं होने वाला है। और इस अपडेट के लिए मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कोई फ़ी आपको पे नहीं करनी है। डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको पहला जो लिंक दिया है ना क्लर्क की वैकेंसीज का है, सेकंड एलआईसी का। क्लिक करेंगे ये इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पे देखिए थोड़ा स्क्रॉल करेंगे ना, लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स चेक कर सकते हैं, कलेक्टर ऑफिस की, एट्थ टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएट के लिए, उसके बाद स्पोर्ट किंग इंडिया लिमिटेड की, सुपरवाइज़र की, जूस पे की, यहाँ पे अलग अलग वैकेंसीज आप चेक कर सकते हैं। अब बात आती है ये कौन सी पोजीशन के लिए है। ये करियर एजेंट के लिए वैकेंसीज है जिसमें आपकी सैलरी टेन थाउजेंड से ट्वेंटी थाउजेंड इन हैंड रहने वाली है। स्किल्स की बात करें, आपको कंप्यूटर की बेसिक नॉलेज होनी चाहिए, आप मल्टीटास्किंग होने चाहिए, मीन्स अगर एक वर्क के साथ आपको दूसरा वर्क दिया जा रहा है आप उसके लिए कंफर्टेबल होने चाहिए। नेक्स्ट बात करें इसमें एलिजिबिलिटी की, टेंथ ट्वेल्थ कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, कोई एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है, क्लियरली डिस्क्राइब किया हुआ है। अब थोड़ा स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे एज लिमिट चेक कर लेते हैं। मिनिमम एज आपकी 18 है, आप अप्लाई कर सकते हैं, मैक्सिमम 60 तक आप अप्लाई कर सकते हैं। सो, उसके अकॉर्डिंगली आपको इसके लिए अप्लाई करना है। नेक्स्ट अगर हम बात करें, थोड़ा स्क्रॉल करने पर यहाँ पे देखिए फ़ी कोई नहीं है और यहाँ आप क्लिक करेंगे ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको बता देती हूँ, यहाँ क्लिक करना आपने, थोड़ा प्रोसेसिंग में टाइम लेगा क्योंकि ऑनलाइन अप्लाई करना है, प्रोसेसिंग में टाइम तो लेता ही है। उसके बाद आपके सामने लिंक ओपन हो जाएगा जहाँ पे आपको क्लिक करना है, थोड़ा टाइम लग रहा है तो आपके सामने पेज ओपन होगा जहाँ पे आपको सिर्फ अपनी सारी डिटेल्स यहाँ पे देखिए फिल करनी है, आपका नेम, कॉन्टैक्ट नंबर, क्वालिफिकेशन, कब पास आउट किया है, सारी डिटेल्स फिल करके आपको सिंपली ऑनलाइन अप्लाई इसके लिए कर लेना है। इसी तरीके से अप्लाई करेंगे, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आने वाली है। चलिए अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thanks for watching.